ना तो अध्यापक जिम्मेदार है ना तो परधान जी जिम्मेदार है यह स्कूल की हालत यही है नमक और भात बच्चों को फिलाया जा रहा है ना यहां पे कोई चाट पट्टी है बैठने के लिए ना तो सब्जी है ना तो दाल है और इसकूल की हालत यही है नमक और भाथ बच्चों को खिलाया जा रहा है, यहां पे कोई टाट पटी है बैठने के लिए ना तो सब्जी है ना तो दाल है, यहां दोचार लोग गार्जियन भी आए हुए हैं, सब नमक भाथ खा रहा है, बच्चे जिता है ना तो अध्याप जिम्मेदार है ना तो परधान जी जिम्मेदार है। कौन पढ़ेगा कौन अपना बच्चे को पढ़ाएगा हां इसी सुष्पीज़। नमक भात के लिए नहीं है। यह को आइरल कराओ डलाओ तब योगी बाबा तो यतना ना दिया तो हैं कि नमक भात छिलाई जाए। कि ना तो फ़ल, ना दूद, ना तौँक्छ बच्चों को नमक भात के लिए जा रहा है। इसमें कुछ लिखा है, मेनुमें न कुछ दिया ही नहीं, जो दिया भी है वो भी नहीं बन रहा है, नमक भात तो कहीं लिखा है। प्रात्मिक दिद्ध्याला है डिवा पाने का पुरोवा दीकापुर रयोध्या दोनक की स्कूल में नमक भात बच्चों को खिलाया जा रहारा है। तेल भी नहीं है बच्चों के खानें की स्कृति देक भर लूप ना तो अध्यापक जिम्मेदार है ना तो पार्धान जी जिंम्मेदार है। यह स्कूल की हालत यही है नमक और भात बच्चों को खिलाया जा रहा है ना यहां पे कोई टाट पट्टी है बैठने के लिए ना तो सब्जी है ना तो दाल है